हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे चैनल पे। मैं हूं आपका दोस्त SajidAlvi। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको कुर्ती के फ्रंट में एक बोट नेक के अंदर एक बहुत सुंदर एक प्लैकेट नेक बनाना बताएंगे। इस नेक को बनाने के लिए यहाँ पे हमने सिंपल अपनी kurti cutting कर दी है। इस कुर्ती का जो शोल्डर है वो यहाँ पे हमने कम से कम सात इंच रखा है, सेवन इंच रखा है, क्योंकि बोट नेक के अंदर आपको हमेशा एक बड़ा शोल्डर लेना होता है। नेक बनाने के लिए यहाँ पे यूज़ करेंगे अपनी बुकरम का। तो बुकरम को हमने इस प्रकार से ये फोल्ड किया हुआ है और इसके बाद हम यहाँ पर निशान लगाएंगे नेक की चौड़ाई का और नेक की लंबाई का। हम यहाँ पर नेक की चौड़ाई रखेंगे साढ़े चार inch, four point half inch, ऐसे निशान लगा दीजिए इस प्रकार से। अब आपको निशान लगाना है नेक की लंबाई का। हम यहाँ पर नेक की लंबाई रखेंगे साढ़े तीन इंच, थ्री पॉइंट फाइव इंच। अब यहाँ पे भी ऐसे निशान लगा देंगे। ये हमारे नेक की लंबाई है और ये नेक की चौड़ाई है। अब हम यहाँ पे ऐसे गोल गोला की शेप देंगे। ये सिंपल हमारा बोट नेक का शेप यहाँ पर ऐसे बन चुका है। अब इसके बाद में एक नीचे भी आपको मार्क लगाना है। नीचे की तरफ यहाँ हम करीब करीब चार इंच, फोर इंच का ऐसे मार्क लगाएंगे लंबाई में और इसको इस तरीके से तिरछा कर देंगे। तो यहाँ पे हमारा एक ये डिज़ाइन बन चुका है। अब हम इसकी कटिंग करेंगे। बराबर से एक्स्ट्रा बुकरम को आप यहाँ पे ऐसे कटिंग कर दीजिए। ये देखिए दोस्तों, ये हमारा नेक यहाँ पे कटिंग हो चुका है। अब इसके बाद में ये जो पैटर्न आपका नीचे से ये अंदर से बचा है, हम इसका इस्तेमाल करेंगे दूसरा पैटर्न कटिंग करने के लिए। तो यहाँ पे हमने एक बुकरम और ली है। इस बुकरम को भी हमने इस प्रकार से ये बीच से ये फोल्ड किया हुआ है। अब आपको इस बुकरम को यहाँ पर रखना है और अपने इस नेक को यहाँ पर इस तरीके से रखना है। जो आपका नीचे वाला पोर्शन है ये वाला, आपको इसको मार्क कर देना है। देखिए इस तरीके से हमने यहाँ पर ये मार्क कर दिया है। अब इसके बाद आपको देखना यह है कि नीचे का जो डिज़ाइन है आपको कितना लंबा रखना है, कितना बड़ा रखना है। हम यहाँ पे इसकी लंबाई करीब करीब ग्यारह इंच रखेंगे। तो जहाँ पे आपका ये मार्क आया हुआ है यहाँ से आपको ग्यारह इंच पर ग्यारह इंच पर ऐसे एक मार्क लगा देना है इस प्रकार से। यहाँ बीच में ऐसे निशान लगा देंगे ताकि आपको पैटर्न के सेंटर का अंदाज़ा रहे कि बीच का हिस्सा कहाँ पर है। अब हम यहाँ पे करीब करीब सवा इंच पर, वन प्लस क्वार्टर इंच पर ऐसे करके मार्क लगाएंगे। ये इस तरीके से यहाँ पे हमने ये निशान लगाया इस प्रकार से। अब इसके बाद में जो आपका ये वाला पोर्शन है यहाँ पे आपको इसका आधा हिस्सा लेना पड़ेगा। तो वन प्लस क्वार्टर को हम यहाँ बीस से ऐसे फोल्ड करेंगे इस तरीके से, तो इतना हिस्सा बनता है। ये करीब एक आधा इंच से एक सूत एक पॉइंट ज़्यादा बनता है। तो यहाँ पर भी ऐसे निशान लगा देंगे।
इस तरीके से मार्क लगाया। अब इस मार्क को यहाँ पर लग करके ऐसे टच कर देंगे। इसको हमने टच कर दिया है। अब इसके हम कटिंग करेंगे। कटिंग करने से पहले अब ये जो आपका ये वाला साइड रह गया है, यहाँ पे जैसा मार्क आपका यहाँ पर है, ये वन प्लस क्वार्टर इंच का, हम ऐसे ही सेम निशान यहाँ पर लगा दें ताकि आपका ये पैटर्न ऊपर से लेकर नीचे तक बिल्कुल बराबर आ जाए। तो हम यहाँ पर भी ऐसे ही मार्क कर देंगे। पैटर्न हमेशा ऊपर से लेकर नीचे तक बराबर आना चाहिए। यहाँ पर आप इसमें ऐसी गोलाई दे सकते हैं। ये आपकी शेप हो गई है, इसको हम ऐसा कर देंगे। अब इसके हम कटिंग करेंगे, जैसा मार्क है वैसी कटिंग। ये देखिए दोस्तों, ये हमारा पैटर्न यहाँ पे ऐसे एक कटिंग हो चुका है। अब आपको सेम साइज का यहाँ पर एक पैटर्न और कटिंग कर लेना है। तो जो आपका आपका ये बचा हुआ बुकरम है, हम इसका इस्तेमाल करेंगे और इसको यहाँ पर रखकर सेम साइज में एक पीस और काट देंगे। तो देखिए दोस्तों, ये पैटर्न हमारा कटिंग हो चुका है। अब हम आपको नेक को रख के दिखाते हैं। तो ये हमारी कुर्ती और ये हमारा नेक जो कि यहाँ पर इस प्रकार से कुछ ऐसे बनने वाला है। एक साइड का पैटर्न हमारा ऐसे नीचे आएगा, यहाँ पर कुछ ऐसे बनने वाला है, और दूसरी साइड का पैटर्न हमारा इसके ऊपर यहाँ पर ऐसे आएगा। ये देखिए नीचे से बिल्कुल ही ऐसे ऊपर नीचे हो जाएंगे। इस तरीके से आपका डिज़ाइन बनने वाला है। डिज़ाइन बनाने के लिए हम क्या करेंगे, अब पहले तो आपको जो ये पैटर्न है इसको हटा देते हैं। ये जो नेक है, हम नेक को बनाएंगे। तो नेक को बनाने के लिए यहाँ पे हम अपना एक अलग से कपड़ा लेंगे। कपड़ा हमने कटिंग किया हुआ है, आपको नेक कपड़े के ऊपर नेक को रखना है। पहले हम यहाँ पर नेक को इसमें अटैच करेंगे, फिर बराबर से कपड़ा फोल्ड करके एक्स्ट्रा कपड़ा कटिंग करके इस नेक को आपको कुर्ती में अटैच करना दिखाएंगे। जिस तरह की शेप है, आपको शेप के हिसाब से पूरे गले में सिलाई लगानी है। यहाँ पर ऐसा आपको कट लगाना है एक, और अब कपड़े को ऐसे मोड़ देंगे और सिलाई लगा देंगे।
ये हमारा नेक तैयार हुआ। अब हम नेक को ऐसे बीच से फोल्ड करेंगे, ऊपर यहाँ पे कट लगाएंगे और नीचे की तरफ लगाएंगे निशान। ये हमारे नेक के बीच हिस्से निशान है, इससे आपका नेक के सेंटर का मालूम होता रहेगा। अब इसके बाद में हम अपना कुर्ती लेंगे और कुर्ती को भी यहाँ पर हम ऐसे फोल्ड करेंगे, बीच से मोड़ा, ऊपर एक कट लगाएंगे और नीचे की तरफ एक निशान लगा देंगे बीच सेंटर के लिए। अब हम आप अब आपको अपने नेक को यहाँ पर रखना है ऊपर से और नीचे सेंटर मिला लेना है। और अब आपको अपने पूरे गले पर बुकरम के बराबर में यहाँ पे सिलाई लगानी है। फिर पीछे का कपड़ा कटिंग करके नेक को बाहर से अंदर पलट देंगे। अब कपड़ा कटिंग करेंगे और जो ये गोलाई में कपड़ा बचा हुआ है यहाँ पे आपको कपड़े में छोटे छोटे कट लगा देने हैं। एक कट नीचे भी लगाएंगे बिल्कुल बीचों बीच। अब हम अपने इस नेक को बाहर से अंदर की तरफ ऐसे पलट देंगे। जो नोक वगैरह है, इस नोक को आप किसी बारीक चीज़ से, ऐसे सुई से या कैंची से ऐसे बाहर निकाल दीजिए, इससे आपकी नोक अच्छे से बाहर आ जाएगी। अब हम अपने नेक को ऐसे पलट के नेक पे लगाएंगे सिलाई। अब ये नेक पलटने के बाद अब हम अपने दोनों पैटर्न्स को ऐसे करके बनाएंगे। पैटर्न्स बनाने के लिए आपको यहाँ पे एक अलग से कपड़ा लेना पड़ेगा। तो यहाँ पे हमने सेम कपड़ा ऐसे लिया हुआ है, इस पीस को हम यहाँ पर इस पे बनाएंगे और इस वाले पैटर्न को हम यहाँ पर इस दूसरे कपड़े बनाएंगे। लेकिन आप क्या करना पड़ेगा, एक पैटर्न पर आपको यहाँ पे कुछ सिलाई लगानी पड़ेगी। तो सिलाई लगाने के क्या करेंगे, हम इसमें अपना कपड़ा लेंगे और इस कपड़े में आपको यहाँ पर इस तरीके से इंची टेप लेकर यहाँ पर ऐसे निशान लगाना है, इस तरीके से। हम यहाँ पर थोड़ा तेज़ निशान लगा रहे हैं, डार्क निशान लगा रहे हैं, लेकिन आपको निशान हल्का लगाना है। ये ऐसे निशान लगाएंगे और फिर निशानों के ऊपर सिलाई लगाएंगे। ये सब निशान लगाने के बाद अब आपको अपना कोई भी एक मार्क उठाना है, कोई भी एक मार्क, और यहाँ पे इसको फोल्ड करके इसमें हल्का सा दबाव देके इसमें सिलाई लगा देनी है।
ये देखिए यहाँ पे हमने ऐसे सिलाई लगाई है। अब ये आपको सभी मार्कों पर लगानी है। तो ये हमने पूरे कपड़े पर ऐसे सिलाइयाँ लगा दी। सिलाई लगाने के बाद अब आपको अपने पैटर्न को इस पर अटैच करना है। ये हमारा कपड़ा पैटर्न को यहाँ पे ऐसे रखेंगे, निशान वाले हिस्से को हमेशा अंदर रखते हैं। अब आपको यहाँ पे बिल्कुल बीच में एक कच्ची सिलाई लगा देनी है ताकि सिलाई को बाद में निकाल सकें। अब जहाँ पे ये आपकी गोलाई है आपको यहाँ पे इसको ऐसे एक कट लगाना है और अब आपको बराबर कपड़े को यहाँ पर ऐसे फोल्ड कर देना और यहाँ पर भी एक कच्ची सिलाई ही लगानी है। तो ये देखिए दोस्तों, ये हमने अपने पैटर्न को चिपकाने के साथ साथ बराबर से एक्स्ट्रा कपड़ा भी यहाँ पे कटिंग कर दिया है। अब रही बात ऊपर की, तो ऊपर की तरफ यहाँ पे हम अपना पूरा कपड़ा नहीं काटेंगे, यहाँ पे आपको थोड़ा कपड़ा ऐसे छोड़ देना है। ये हमने कपड़ा क्यों छोड़ा वो हम आपको बाद में बताएंगे, लेकिन अभी हमारा एक पैटर्न यहाँ पर तैयार हो चुका है हमारे नेक में अटैच होने के लिए। और जितनी भी सिलाई यहाँ पे हमने लगाई है कच्ची सिलाई, उनको हम नेक तैयार होने के बाद निकाल देंगे। अब इसके बाद में जो दूसरा पैटर्न है, हम दूसरे पैटर्न को सेम ऐसे बना लेते हैं, लेकिन उस पैटर्न में यहाँ पर ये वाली सिलाई हम नहीं लगाएंगे। तो ये देखिए दोस्तों, ये हमारा दूसरा पैटर्न यहाँ बनकर तैयार हो चुका है। अब हम आपको एक एक करके दोनों पैटर्न को उसमें अटैच करना दिखाते हैं। तो पहले हम अपने जो हमारा प्लेन पैटर्न है इसको अटैच करेंगे और यहाँ पे जो आपका जितना भी एक्स्ट्रा कपड़ा है हम इस कपड़े को यहाँ पर इस तरीके से ये फोल्ड कर देंगे, ऐसे फोल्ड करेंगे और यहाँ पर ऐसा करके सिलाई लगाना शुरू करेंगे। तो ये हमने सिलाई लगाई। तो अब इसके बाद में हम अपने इस पैटर्न के बराबर में एक साइड में यहाँ पर इस तरह की लेस लगा देंगे। ये हमारी बारीक वाली लेस है, हम इसको सिर्फ एक साइड लगाएंगे। ये बाहर वाली साइड आपको उसको यहाँ पर ऐसा रखना है किनारे पर और इसके ऊपर सिलाई लगा देनी है।
यहाँ से इसको हम यहाँ पर नेक के दूसरी तरफ ऐसे कर देंगे और इसमें एक सिलाई, पक्की सिलाई लगा देंगे। अब हम यहाँ पे इसमें दूसरा पैटर्न लगाएंगे। ये हमारा दूसरा पैटर्न। दूसरे पैटर्न के लिए हम यहाँ पे इसमें एक अलग लेस का इस्तेमाल करेंगे। हमारी यहाँ पे बड़े वाली लेस है, इसको हम यहाँ पर पैटर्न के अंदर इस प्रकार से लगाएंगे। यहाँ पे हम अपने इस कपड़े को, कपड़े को फोल्ड नहीं करेंगे, आपको कपड़े समेत इसको ऐसे रखना है और नेक पर ऐसे रख कर इसमें सिलाई लगानी है। लेस को नेक के नीचे रखेंगे और यहाँ पर इसको अटैच करते जाएंगे। नीचे की तरफ को आपको लेस को ऐसे कटिंग कर देना है करीब आधा इंच ज़्यादा, और इस एक्स्ट्रा लेस को आपको यहीं पर ऐसे फोल्ड कर देना है। यहाँ पर सिलाई पूरी करेंगे, धागा चेंज करेंगे और इस साइड फिर से वही लेस लगाएंगे। ये सिलाई लगाने के बाद अब आपको नेक कैसे पलटना है और जितना भी आपका एक्स्ट्रा कपड़ा और एक्स्ट्रा लेस है इसको हम यहाँ पर ऐसे फोल्ड करके इसमें हाथ की सुई से टाँका लगा देंगे। ये टाँका लगाने के बाद ये देखिए, ये आपका जो नेक है बनी तैयार हो चुका है। अब आपको इसके अंदर से जितने भी यहाँ पर एक्स्ट्रा सिलाइयाँ हैं, कच्ची सिलाई निकाल देंगे और सिलाई निकालने के बाद ये जो हमारा neck design है बन के तैयार हो जाएगा। दोस्तों ये हमारा वीडियो पूरा हो चुका है, हमारा डिज़ाइन तैयार हो चुका है। अब आप हमारा डिज़ाइन और हमारा वीडियो कैसा लगा ये सब आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए। साथ ही साथ अगर आपका कोई सवाल है तो आप, आप हमसे सवाल भी कर सकते हैं। दोस्तों चलते हैं, मिलते हैं अपने अगले वीडियो में। तब तक के लिए bye, thank you and take care.
दोस्तों, अगर आप अपने काम को लेकर बहुत ज़्यादा परेशान हैं और आपको कोई काम करना नहीं आता और आप अपने आप को या फिर अपनी फैमिली को पैसों के तौर पर फाइनेंशियली सपोर्ट करना चाहते हैं, दोस्तों आपको सिलाई सीखना चाहिए, क्योंकि सिलाई एक ऐसा काम है जो कि बहुत ही कम समय में बहुत ही आसान तरीके से आप सीख जाओगे और सीख कर आप अपने लिए बहुत ज़्यादा पैसे भी कमा सकते हैं। दोस्तों, अगर आप हमसे सिलाई सीखना चाहते हैं तो आपको हमारी ऑनलाइन व्हाट्सअप क्लास ज्वाइन करनी चाहिए। नीचे दी इस नंबर पर आप हमें मैसेज कीजिए और हमारी क्लास में ज्वाइन हो जाइए। हमारी क्लास में ज्वाइन होने का जो चार्ज हमारा पूरा जो कोर्स का पूरा फीस है वो सिर्फ और सिर्फ दो हज़ार रुपये है।